Assalamu alaikum, I am Sir Aysan Abdullah Patel हम लोग first time mathematics sequence series exercise 6.2 पढ़ रहे थे, उसे हो continue करेंगे question है हमारे पास how many terms of each of the series, question no.8 का part 1 क्या रहा है कि 21 plus 18 plus 15 plus dot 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 how many terms will make the sum 66 और क्या रहा है explain the double answer आप कभी भी AP को solve करते हैं तो हमें फैर यहां पर data बनाते हैं पर है A यहां पर 21 है, D यहां पर होगा 18 minus 21 that is minus 3 SN हमें given है 66, 6 के बरावर ठीक, हमें निकालना है number of terms that is N sum का formula सब को पता है N upon 2 2A plus N minus 1 into D problem यह है कि जब आप N निकालते हैं आप देख सकते हैं N यहां पर quality form में होता है, तो N के हमेशा दो answer आते हैं और एक N जो है positive आता है, एक N जो है negative आता है लेकिन जब भी आप decreasing AP को solve करेंगे तो it might be a possibility कि आपर दोनों N जो है वो positive आ जाएंगे, तो उस सुरत में आपको verification देना लास में होता है, समा हमने रखा 66, N है हमारे पास unknown, यहां जो जाएगा 2 into 21 plus N minus 1 into T, T कितना है minus 3, अच्छा भई, यह दर जाके multiply हो जाएगा, चनाब यहां से हम जब multiply करेंगे, यहां जाएगा 42 minus 3N plus 3, यहां जाएगा 45 minus 3N यहां से common आ रहा है 3, यह बचेगा 15 minus N, अगर हम cancel out करें, यह बचेगा 44 is equal to N 15 minus N, multiply कर लेते हैं, यह हो जाएगा 15N minus N square, तो quadratic equation बन जाएगी जैसा कि हम सबको quadratic formula सब्सक्राइगा, यहां जाएगा 11, और एक आएगा 4, तो अब ऐसा कैसे possible है कि 4 terms कभी उतना ही समाए और 11 terms कभी उतना ही समाए, तो हम यहां पर देंगे verification, 4 terms का मतलब है, N is equal to 4 का मतलब है, कि 4 terms को है, इनका sum 66 के बराबर है, आप देख सकते हैं, minus 3, minus 3, 15 के बाद minus 3 हो जाएगा 12, और आप जब आप add करेंगे, तो answer कितना हैगा, 66, N is equal to 11 का मतलब है, कि अब आप 11 terms को add करेंगे, 12 के बाद अगली term होगी 9, 9 के बाद होगी 6, 6 के बाद होगी 3, 3 के बाद होगी 0, minus 3, minus 6, minus 9, तो actually हैं तो वही 4 terms, हूँकर प्लस वाली और माइनस वाली सारी की सारी cancel होकर answer क्या दे रही है, 66, तो verification हो गई, question number हमारे पास मौझूद है, 12 में कह रहा है, sum to n even natural numbers is 1 plus 1 upon n times the sum of odd natural numbers, तो basically हम यहाँ पर क्या करते हैं, हम question number solve कर रहे हैं, 15, हम S1 suppose करेंगे, 1 plus 3 plus 5, plus dot dot dot, और हम S2 suppose करेंगे, 2 plus 4 plus 6 plus dot dot dot, तो हमें शो क्या करना है, हमें शो करना है, कि sum of odd numbers is equal to 1 plus, sorry, sum of even numbers, is 1 plus 1 upon n times sum of odd numbers, odd numbers को हमने S1 ले लिए, इसको S2 ले लिए, इसको जब solve करेंगे, तो इस तरह का सवाल हम पहले भी कर चूके हैं, A1 के बराबर है, D2 के बराबर है, N हमें unknown है, तो N दे देते हैं, यहाँ पर A2 के बराबर है, D जो है, वो 2 के बराबर है, और N जो है, वो N के बराबर है, क्योंकि हमें unknown है, sum का formula हम सबको मालूब है, N upon 2, 2A plus N minus 1 into D, यहाँ पर values put करेंगे, यह बचाएगा, N upon 2, 2A plus N minus 1 into D कितना है, 2, 2 यहाँ से आएगा common, यह बचाएगा, 1 plus N minus 1, 1 से 1 cancel, 2 से 2 cancel, N into N हो जाएगा, N square, बिल्कुल ऐसा ही, यहाँ पर करेंगे, 2 into 2, D यहाँ पर है, 2, जनाब यहाँ से आएगर मैं 2 का मन निकाल लूँ, यहाँ पर बचाएगा, 2 plus N minus 1, 2 से 2 cancel हो जाएगा, और यह बचाएगा, N into N plus 1, यहाँ पर 2 में से जब 1 जाएगा, तो 1 बचेगा, तो event numbers का sum हो जाएगा है, N into N plus 1, यहाँ पर LCM ले लेंगे, यह हो जाएगा, N plus 1 upon N, और sum of odd numbers हम निकाल चुके हैं, N square के रावर N से N cancel होगा, और यह हमारा प्रूब हो गया, तो Alhamdulillah exercise 6.2 हमने खतम की, और further exercise के लिए आप further वीडियो को मेरी subscribe कर सकते हैं, Sir Ahsan Abdullah Patel के नाम से, ठीक है, Assalamualaikum.